So students, uh, today we have discussed about uh, the countries like Japan, जो कि अपने ह्यूमन रिसोर्स पर सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता है। देखिए, ये हम बात पहले भी कर चुके हैं कि इतना छोटा कंट्री होने के बावजूद वहाँ पर इतना डेवलप्ड है, वो काफ़ी रिच कंट्री है। तो उसका क्या वजह है? उसकी सिर्फ और सिर्फ वजह ये है कि वहाँ पर जो भी ह्यूमन रिसोर्स है, जो भी लोग हैं, उनके ऊपर, उनकी हेल्थ के ऊपर, उनकी एजुकेशन के ऊपर और उनकी स्किल्स डेवलपमेंट के ऊपर सबसे ज़्यादा वहाँ की सरकार जो है इन्वेस्टमेंट करती है। इसीलिए वो इतना ज़्यादा प्रोडक्टिव और इतना ज़्यादा रिच कंट्री भी हो पाया है। देखिए, वहाँ पर हर साल कुछ ना कुछ नेचुरल कैलेमिटीज़ भी आती हैं। कभी वहाँ पर वॉल्केनिक इरप्शन हो जाता है, कभी अर्थक्वेक भी आ जाता है। Even they recover from these type of the situations और उसके बाद वो फिर से उनकी जो एक तरह की इकोनॉमी है वो दोबारा से अपने ट्रैक पर आ जाती है और उसमें वो उभर पाते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट जो इसमें चीज़ हमें दिखती है कि, कि किस तरह से वो रिकवर कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो ह्यूमन कैपिटल है या हम कह सकते हैं ह्यूमन रिसोर्स है, वो काफ़ी डेवलप्ड हैं और उन पर सबसे ज़्यादा कंसंट्रेट किया जा रहा है। ओके।